सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर आप messenger यूज़ करते हैं और messenger पर आप जब किसी को मैसेज सेंड करने का ट्राई करते हैं तो आपको इस तरह से एरर देखने को मिलता होगा, कुड नॉट सेंड। अगर आपको कुड नॉट सेंड का एरर आ रहा है आपके messenger पर, Facebook Messenger पर, तो आपको क्या करना है जिससे आप इजीली मैसेज सेंड कर पाएँ, आपके मैसेजेस जो है वो सेंड हो जाएँ सामने वाले के पास। तो इसके लिए यहाँ पर दो से तीन सॉल्यूशंस आपको बताऊंगा, उनका अप्लाई करेंगे तो आपकी problem solve हो जाएगी। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी वीडियो को शेयर कर देना। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कुड नॉट सेंड का एरर अगर आपको भी आ गया है तो आपको क्या करना है। वैसे ये एरर जो है आ, किसी किसी पर्सन को आता है, जैसा कि आप आ, किसी को मैसेज सेंड कर रहे हैं एक पर्सन को तो आपका मैसेज सेंड हो गया है, दूसरे वाले को नहीं हुआ है। तो ऐसे में आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला काम आपको आना है प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको सर्च करना है messenger. Messenger को ओपन करना है यहाँ से, और यहाँ पर देखना है आपको अपडेट आया हुआ है नहीं। अगर आपको messenger का अपडेट आया हुआ है तो उसको सबसे पहले अपडेट कर लें। जैसे ही आप अपडेट कर लेंगे आपकी problem solve हो जाएगी, क्योंकि टेक्निकल इशू होने की वजह से आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। सबसे पहला काम तो आपको messenger को अपडेट करना है। जैसे ही आप अपडेट कर लेंगे देन उसके बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको सेटिंग्स देखने को मिल रही है, सेटिंग्स पर आइएगा। अब यहाँ पर स्क्रॉल करिएगा नीचे, यहाँ पर ऐप्स देखने को मिल रहा है, ऐप्स पर आइए। यहाँ पर मैनेज ऐप्स है, मैनेज ऐप्स पर आइए। यहाँ पर आपको ऊपर सर्च बार में messenger को सर्च कर लेना है। Messenger आ चुका है, यहाँ से messenger को ओपन करते हैं। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर देखने को मिल रहा है स्टोरेज, स्टोरेज पर आइए। क्लियर डाटा है आपका नीचे, क्लियर डाटा पर क्लिक करिए। सबसे पहले काम करना है आपको क्लियर कैच, यहाँ पर क्लियर कैच करना है आपको। आपको क्लियर कैच करने के बाद अब अपना मैसेज सेंड करके देखना है कि आपके जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुई है या नहीं। अगर आप क्लियर कैच करने के बाद भी problem solve नहीं होती है तो यहाँ पर इसका क्लियर ऑल डेटा भी कर दीजिए। जैसे आप क्लियर डेटा करेंगे आप यहाँ से अपनी फेसबुक से लॉग आउट हो जाएंगे गाइज। आपको फिर से लॉगिन करना पड़ेगा अपना अकाउंट और पासवर्ड डालकर, तो इस बात का ध्यान रखें, लॉग आउट हो जाएंगे आप, तो इस बात का ध्यान रखना है। क्लियर डाटा तभी करें जब आपको अपना पासवर्ड मालूम हो। तो जैसे ही क्लियर डेटा करेंगे देन आपको चेक करना है problem solve होती है या नहीं। उसके साथ एक काम और आप कर सकते हैं, आप परमिशंस पर आइएगा। यहाँ पर बहुत सारी परमिशंस आपको देखने को मिल रही हैं। बारी बारी से सभी परमिशंस को आपको यहाँ पर अलाउ कर देना है। जितनी भी परमिशंस देखने को मिल रही है सभी परमिशंस को यहाँ पर अलाउ करना है। तब आप देखेंगे आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी, किसी भी तरह से आपको प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। गाइस देख सकते हैं सभी परमिशंस को मैंने अलाउ करके रखा हुआ है, आपको भी सभी परमिशंस को अलाउ कर देना है। देन बैक आ जाना है और अपने मोबाइल को एक बार ऑन कर ऑफ करके ऑन कर लेना है। आप देखेंगे problem सॉल्व हो जाएगी। सो गाइस बस आज की वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.